क्रिस्मिस फ्रूट केक बनाने के लिए मैं दो अंडे ले ले रही हूं पहले इछे इसे मैं अच्छी तरह से विक कर लूँगी मैं फिर इसमें मैं 200 ग्राम सुगर डाल दी हूं पिसावार पिर इसे मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी लोग ज़्यादा तर बटर से ही बनाते हैं लेकिन अगर आपके पस बटर ना हो तो रिफाइन ओईल से भी बन सकता है इसलिए मैं आज आपको रिफाइन ओईल से बना कर दिखा रही है अब इसमें मैं मेधा डालूंगी आधा चम्माच बेकिंग पॉड़र थोड़ा ओयल डालूंगी अब इसे मैं अच्छी तरह से मिला लूंगी अब इसमें मैं थोड़ा सा डाल चिली पॉड़र दूंगी और इसमें 200 ग्राम ही ऑईल दे रही हूं जो बचेवें ऑईल है मैं इसमें डाल दूंगी अब इसमें अच्छी तरह से फिर से मिला लूंगी में में ड्राइफूट डालूंगी इसमीज मुरब्य और आखरोट और बादाम जिसे मैंने बारी काट कर रखें अब इसे अच्छी तरह से मैं इसमें मिला लूँगी मॉल्ट में डालूँगी मॉल्ट में डालूँगी मॉल्ट मैंने बरशिंग कर दिये हैं ओईल से इस तरह से थप थपा लेना है 180 डिग्री प्री हीट अवन में अपने केक को 25 मिनिट के लिए बेक करूँगी प्रूट केक तयार है आप भी इसका रेसेपी देखें और हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने प्रूट करें अपने अपने मॉल्ट मैं अपने घखें झाल झाल